हेलो एवरीवन, मैं यशराज सिंह चौहान स्वागत करता हूं आप सभी का Veteran यूट्यूब चैनल पर। तो दो बातें होती हैं या हो रही हैं, या तो हम थक नहीं रहे हैं या एग्जामिनर हमको थका नहीं पा रहा है। अब इस बात का तात्पर्य क्या है, अभी तो कुछ ही दिन तो बीते हैं कि हमारा एक मेंस का एग्जाम हुआ है, हम फिर से एक मेंस के एग्जाम की तैयारी में लग चुके हैं और फिर से हम अपना पूरा दिल और जान झोंकने जा रहे हैं अपने उस मेंस के लिए या उस एक दिन के लिए जिसकी हम प्रिपरेशन काफ़ी टाइम से कर रहे हैं। कुछ लोग सालों से कर रहे हैं, कुछ लोग महीनों से कर रहे हैं और कुछ लोग तो काफ़ी बार फेल होके कर रहे हैं। एक बार फिर से उन लोगों ने बाउंस बैक किया है। तो कहीं ना कहीं अगर इस बात को देखा जाए कि एग्जामिनर हमको हरा नहीं पा रहा है तो हम भी डटे हुए हैं और एग्जामिनर लाखों कोशिश कर रहा है लेकिन हमको हराने की कोशिश वो नहीं कर पा रहा है। तो इसी बात पे चलते हुए आज हम लोग का rrb clerk mains की एक Final Touches की बात करें या फिर Last-Minute Tips की बात करें, ऐसा ही हम लोग एक हफ्ते बाद फिर से देखेंगे कि हमारे पास IBPS clerk नामक एक मेंस का एग्जाम हो रहा होगा। तो हम निरंतर चल रहे हैं और अपनी प्रिपरेशन की टेस्टिंग हम लोग कर रहे हैं इन मेंस के एग्जाम्स में, और ये एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है उन स्टूडेंट्स के लिए जो कहीं ना कहीं पिछले साल किसी ना किसी कारणवश एग्जाम नहीं क्लियर कर पाए या लास्ट एग्जाम में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए। तो जो स्टूडेंट आरआरबी पीओ का मेंस का एग्जाम दे के आए हैं एक हफ्ते पहले, तो उनको भी काफी सारी चीजें ऐसी पता पड़ी होंगी जो कि पहले नहीं थी, क्योंकि लास्ट ईयर, अ, सेक्शनल, अ, टाइमिंग की जो, अ, कहानी थी वो आरआरबी में नहीं थी, बट इस बार है। तो कहीं ना कहीं उन स्टूडेंट्स ने वो चीज समझ ली है कि हमें सेक्शनल टाइमिंग के साथ में कैसे खेलना है। नहीं समझ में आया है अभी भी तो इस पूरे वीडियो को जरूर देखिएगा, बहुत ज्यादा बड़ा वीडियो नहीं रहेगा तो आपको समझ में आ जाएगा। जो भी स्टूडेंट्स पहली बार एग्जाम देने जा रहे हैं आरआरबी का या फिर, अ, उनकी जिंदगी का ही पहला एग्जाम ये है, तो मैं आपको एक ही, अ, चीज बताऊंगा कि आपको डरना नहीं है, क्योंकि आधे से ज्यादा लोग सिर्फ डर की वजह से आउट हो जाते हैं, तो आपको डरना बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। अच्छा, अगर मैं Last-Minute Tips की बात करता हूं तो कुछ पॉइंट्स मैंने यहाँ पे लिए हैं और मेनली मैं बात करूंगा इसमें क्वांट एंड रीजनिंग की। और बात अगर आ जाती है जीए की तो मैं जीए की भी कुछ ना कुछ इसमें बात कर लूंगा, क्योंकि जीए कुछ ऐसा हो रहा है जो कि आउट ऑफ द बॉक्स हमसे एग्जाम्स में पूछा जा रहा है, ठीक है। तो कोई भी क्वेश्चन अगर आप पढ़ रहे हो, अब हालांकि यहाँ पे सेक्शनल टाइमिंग आ चुकी है तो सेक्शनल टाइमिंग में आपको बहुत ज्यादा ध्यानपूर्वक चीजों को पढ़ना होता है। तो पहला पॉइंट ही हमारा इस तरह से है कि हमारे को चीजों को केयरफुली रीड करना है। अब इसका तात्पर्य क्या है वो समझिएगा, इसका लॉजिकल मीनिंग क्या है वो समझिएगा। ये हर क्वेश्चन सेट में आपको ये चीज लिखी मिलेगी कि read the question carefully and answer the following questions. ये आपने हर जगह देखा होगा, कई बार ही देखा होगा, लेकिन इसका बहुत बड़ा मीनिंग है। अगर आप अपनी जिंदगी में इस चीज को शामिल कर लेते हैं तो कहीं ना कहीं आपके जो क्वेश्चंस हैं, जो आपका एक वो मेन जो क्वेश्चन होता है जो मैं कमेंट सेक्शन में हमेशा देखता हूँ या फिर अपनी क्लासेस के लाइव कमेंट्स में देखता हूँ या फिर टेलीग्राम में जो इंडिविजुअल मैसेजेस आते हैं या ग्रुप में मैसेजेस आते हैं उसमें मैं देखता हूँ कि सर हमारी जो पजल है ना उसमें हम स्टक हो जाते हैं, सर हमारी डीआई हमको समझ में नहीं आती कि इस डीआई को हम अगर अटेम्प्ट करें तो क्या ये हमसे अटेम्प्ट हो पाएगी या नहीं हो पाएगी। तो मैं आपको एक छोटी सी लाइन बोलूंगा कि रीड द क्वेश्चन केयरफुली। अब इसका मतलब सही सही ये होता है कि जब भी हमारे पास टाइमिंग होती है, लाइक जब भी हमारे पास एक सर्टेन टाइम होता है किसी भी सेक्शन को करने का, तो हमारे पास इतना टाइम नहीं होता है कि हम उस चीज को गलत पढ़ें।
अब होता क्या है, जब हम किसी भी क्वेश्चन को पढ़ रहे हैं और अगर हमने उसको जल्दीबाजी के चक्कर में गलत ही रीड कर लिया तो 100% चांसेस है कि आप उसमें आगे जाके स्टक होने वाले हो। तो किसी भी चीज को अगर आप पढ़ रहे हो और उसको इनिशिएट कर दे रहे हो सॉल्व करने के लिए, तो मेरा रिकमेंडेशन ये रहेगा कि भाई सबसे पहले आप उस क्वेश्चन को बड़े ध्यानपूर्वक पढ़िए, बहुत ज्यादा उसमें आफरा तफरी मत मचाओ कि नहीं यार मेरे को ये भी तेजी से पढ़ना है और सॉल्व भी करना है। तो केयरफुली उस क्वेश्चन को पढ़ो, वहां पे आप लोग लापरवाही मत करो। उस क्वेश्चन को अगर आप एक बार अच्छे से पढ़ लोगे, फिर सॉल्यूशन में अपनी स्पीड दिखा लो, वो ज्यादा बेटर रहेगा। ऐसा ना हो कि क्वेश्चन तो हमने बहुत तेजी से पढ़ लिया लेकिन सॉल्यूशन हम तेजी से नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं किसी ना किसी लाइन को या स्टेटमेंट को हम मिस इंटरप्रेट कर चुके हैं। तो ये चीज जब होती है तो स्टक होना निश्चित होता ही है। तो आपको इस चीज का बड़ा विशेष ध्यान रखना पड़ेगा कि एग्जाम में जब भी आप किसी भी क्वेश्चन को कर रहे हो, किसी भी सेट ऑफ पजल को कर रहे हो या किसी भी सेट ऑफ डीआई को कर रहे हो या इवन अर्थमेटिक का क्वेश्चन भी क्यों ना कर रहे हो, तो आपको उधर पे जितने भी स्टेटमेंट्स दिए गए हैं या जो भी कंडीशंस आपको दी गई हैं उसको बहुत केयरफुली वहां पे रीड करना है। पॉइंट नंबर टू जो कि आपको ध्यान रखना है पूरे उस दो घंटे के दौरान, क्योंकि दो घंटे में होता क्या है कि पूरा हमारे को एक स्टूडेंट जो होता है या फिर कोई भी अगर इंसान है, अगर वो दो घंटे लगातार बैठ के वहां पे चीजें कर रहा है जिसमें आपको दिमाग बहुत ज्यादा चलाना है, दिमाग का ही पूरा काम है, तो आप बहुत ज्यादा कभी-कभी बीच में फ्रस्ट्रेट भी हो जाओगे, कभी-कभी बीच में ऐसा लगेगा कि यार मैं इस क्वेश्चन में फंस चुका हूं तो मेरा तो पेपर ही बर्बाद हो गया। तो आपको कहीं ना कहीं चीजों को टाइम मैनेज भी करना पड़ेगा। और टाइम मैनेजमेंट का मतलब ये होता है कि देखो एग्जामिनर ने ऑलरेडी हमारे लिए टाइम मैनेज ऑलरेडी करके रखा है। पहले क्या होता था लास्ट ईयर की अगर मैं बात करूं तो आरआरबी पीओ में और rrb clerk में कोई सेक्शनल टाइमिंग वाली बात हमारे पास थी नहीं, तो वहां पे टाइम मैनेजमेंट वाला जो पोर्शन होता है उसमें काफी बातें जो थी वो चर्चा करने योग्य थी, बट अभी इतनी चर्चा करने योग्य नहीं है क्योंकि एग्जामिनर ने खुद ही वहां पे टाइम स्लॉट आपको दे दिए गए हैं। लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पे टाइम मैनेजमेंट वाली बात आ जाती है कि पर्टिकुलरली अगर आप किसी भी सिंगल सेक्शन में जा रहे हो तो उसकी अगर एक सेक्शनल टाइमिंग है तो उसमें क्वेश्चन भी तो बहुत सारे हैं हमारे पास। मेनली जो टाइम मैनेजमेंट हमारा काम करता है वो क्वांट और रीजनिंग के लिए सबसे ज्यादा स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख भी रहे होंगे। तो मैं उनको एक सलाह ये देना चाहता हूं कि किसी भी एक पर्टिकुलर क्वेश्चन पर आप बहुत ज्यादा समय व्यर्थ मत कीजिएगा, क्योंकि अगर आप बहुत ज्यादा समय किसी भी एक क्वेश्चन में दे रहे हो तो आपको नहीं पता है कि आगे किस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं। तो कोशिश ये कीजिएगा कि आपके अंदर मूव ऑन करने की एबिलिटी हो कि उस क्वेश्चन को एज it is वहीं पे छोड़ के जाने की आपके पास हिम्मत हो। और मैं आपको बताऊं कि हर एक व्यक्ति विशेष जो भी एग्जाम देने कल जा रहा है या जाएगा, जो भी एग्जाम देता है, ऐसा हो ही नहीं सकता कि वो किसी भी पर्टिकुलर क्वेश्चन में स्टक ना हो। मैं भी अगर इंडिविजुअल एग्जाम देने जाऊंगा कोई भी, तो मैं भी स्टक हो सकता हूं। ये ह्यूमन टेंडेंसी होती है, ह्यूमन ब्रेन भी हमारा इसी तरह से वर्क करता है। तो आपको समझना पड़ेगा कि आप जो एग्जाम देने जा रहे हो वो आप अपने ब्रेन को लेके वहां पे जा रहे हो और वो थक सकता है, तो उसको कहीं ना कहीं आपको समझना पड़ेगा और उस समय आपको यह भी समझना पड़ेगा कि अगर मैं इस क्वेश्चन पे स्टक हुआ हूं तो मेरा पेपर बर्बाद नहीं हुआ है, अभी मेरे पास और भी सारी चीजें बाकी हैं जिसको मैं अटेम्प्ट कर सकता हूं। किसी भी पर्टिकुलर इंडिविजुअल सेक्शन की वजह से कोई अगला सेक्शन या पर्टिकुलरली वो सेक्शन खराब नहीं होना चाहिए। तो अगर आपको किसी भी समय पे फील आ रहा है कि मैं इस क्वेश्चन में फंसने वाला हूं तो आप श्योर शॉट उसमें सीधा उसको मूव ऑन करने की स्किल का वहां पे यूज करेंगे। तो किसी भी क्वेश्चन पे आपको बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है। एक बहुत बड़ी मैं लाइन इधर पे आपको बताने वाला हूं जो कि आपके पजल वाले सेक्शन में बहुत ज्यादा काम में आएगी, और ये ट्राइड एंड टेस्टेड वाली थिंग जो होती है वो मैंने कर रखी है, इवन एग्जाम में मैं कर चुका हूं। काफी स्टूडेंट्स ने आरआरबी पीओ मेंस में भी ये चीज की है और काफी लोग जो rrb clerk mains की और IBPS clerk mains की तैयारी कर रहे हैं तो जो मॉक लगाते हैं तो मॉक में भी उन लोगों ने स्टार्ट किया था इस चीज को लगाना और उनको डेफिनेटली इससे फायदा मिला था। तो पजल वाला सेक्शन हो गया या फिर डीआई वाला सेक्शन हो गया, उस वाले सेक्शन में आप क्या कर सकते हो कि return with a fresh eyes. होता क्या है कि हम स्टक होंगे ही होंगे। अब मैं आपको एक बिल्कुल रियल एग्जांपल बताता हूं। यहाँ पे रियल एग्जांपल क्या है, जैसे मान के चलिए मेरे पास एक पजल आ रखी है और ये पजल हमारे पास कुछ इस तरह से पांच या छह लाइन में हमारे पास ये पजल बनी हुई है। यूजुअली अगर आप एग्जाम वाले सीन में देखोगे ना, पजल हो गई, केसलेट डीआई हो गई या फिर कोई भी ऐसी चीज जो कि आपको स्टार्टिंग में तो बड़ा लालच सा देती है। अब जैसे मान के चलिए ये कोई पजल है हमारे पास जो कि स्टार्ट हो रही है और छह से सात लाइन की हमारी ये पजल है। ये पजल वही वाली पजल है जो आप बना सकते हो, यानी कि जैसे बहुत टाइप की पजल ऐसी होती है जिसमें आपका हाथ तंग होता है, लेकिन मैं अगर आपसे बोलूं कि फ्लोर बेस एक पजल आई है विद वेरिएबल और उसमें वेरिएबल जो है वो बहुत इजी इजी वेरिएबल है, लाइक फ्लावर्स पसंद कर रहे हैं या फिर वो कलर पसंद कर रहे हैं, तो ये पजल कोई भी स्टूडेंट छोड़ने वाला नहीं है मेंस में। अगर आपके पास इस तरह की कोई पजल आ रही है और इस पजल में अगर आप देखोगे तो इन पजल के दो पार्ट होते हैं, खासकर मैंने एग्जाम में देखा है ये चीज कि first half and second half. तो फर्स्ट हाफ में क्या होता है कि जितनी भी इंफॉर्मेशन होती है वो बिल्कुल एक दूसरे से कनेक्टेड होती है। लाइक like अगर यहाँ पे कोई एक फ्लोर बेस्ड पजल है जिसमें एट फ्लोर्स हैं और उसमें एट पर्सन रह रहे हैं और अलग-अलग फ्लावर्स पसंद कर रहे हैं या फिर अलग-अलग डेजिग्नेशन है या फिर कुछ भी चीजें हो सकती हैं वेरिएबल के फॉर्म में, तो स्टार्टिंग का जो फर्स्ट हाफ होता है ना ये बिल्कुल कनेक्टेड मिलता है कि फ्लोर नंबर आर जो है वो फ्लोर नंबर सेवन पे रह रहा है और उसके दो फ्लोर नीचे पे एक पर्सन है जो कि रोज फ्लावर पसंद कर रहा है। तो इस तरह की कंडीशंस आपको मिलेगी, आपको लगेगा कि ये पजल तो मेरे लिए ही बनी है और कहीं ना कहीं ये एग्जाम की बिल्कुल इजी पजल है। लेकिन जैसे ही आप कंडीशंस उसकी नोट करते आते हो या जिस भी तरह से आप पजल सॉल्व करते हो, जैसे ही उसके क्लूज आप साइड में लिख रहे हो लिख रहे हो लिख रहे हो और साथ में उसके साथ में जो टेबल आप बना रहे हो वहां पे भी वो चीज बना रहे हो, लेकिन जैसे ही सेकंड हाफ पजल का स्टार्ट होता है ना तो आपको ये रियलाइज हो जाता है कि जो भी मैंने बनाया है टेबल में या जो भी क्लूज मैंने नीचे लिखे थे उसका तो कोई अब डायरेक्ट कनेक्शन हो ही नहीं रहा है। और यही वो मूवमेंट होता है जिस समय स्टूडेंट पजल में स्टक हो जाता है और उस समय समझ में नहीं आता कि हम क्या करें। अब उस समय में दो सिचुएशन आती हैं। एक सिचुएशन ये आती है कि स्टूडेंट उसमें ही लगा रहता है और उसको ही अटेम्प्ट करता जाता है, और जो कि सबसे बड़ी गलती होती है स्टूडेंट्स की।
दूसरी सिचुएशन क्या आ जाती है कि स्टूडेंट्स उसको पूरा कट करके दोबारा से बनाने लग जाता है, जो कि एक और बेवकूफी हो जाती है। तो आपको उस समय क्या करना है, आपको ये जो तीसरा पॉइंट है उस समय इस पे विशेष कर ध्यान रखना है कि return with a fresh eye. जब भी हम कोई चीज बना रहे हैं, जब भी हम कोई डीआई सॉल्व कर रहे हैं या डीआई का इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं या फिर अर्थमेटिक का कोई क्वेश्चन कर रहे हैं या फिर पजल हम कर रहे थे, फर्स्ट हाफ हमारा बिल्कुल बनता जा रहा था लेकिन सेकंड हाफ में जैसे हम आए तो उसकी कंडीशन हम कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं या पजल हम पूरी कंक्लूड नहीं कर पा रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि तुम्हारा दिमाग थोड़ा सा साथ देना अब थोड़ा सा बंद कर गया है और ये किसी भी स्टूडेंट के साथ हो सकता है। तो पजल में स्टक होने का मेन कारण ये होता है। तो इस समय पे आपको कुछ नहीं करना है, उस वाली शीट में जिस भी रफ शीट में आप वो बना रहे हो उसको उस समय ब्लैंक छोड़ो, अगले क्वेश्चन की तरफ आप बढ़ो। अगला क्वेश्चन दो तीन क्वेश्चन जैसे आप करो, उस शीट को दोबारा उठाओ, उस पजल पे दोबारा आओ एंड देन उसको दोबारा बनाइए। जब आप उसे फ्रेश आई से देखेंगे तो आपका माइंड बिल्कुल फ्रेश रहेगा उस समय और वो उस समय विश्वास मानिएगा आपसे अटेम्प्ट हो जाएगी। ये आप करके देखिएगा। अगर देखो, अगर आप स्टक हो जाते हैं मान के चलिए, तो आप स्टक होने के बाद सिर्फ टाइम वेस्ट कर रहे हैं, क्योंकि उसके बाद में अगर वो पजल हो भी जाती है तो वो कहीं ना कहीं आपके सात आठ मिनट लेके चली जाएगी, जितने की उसमें दम थी भी नहीं, और आपका आगे का पेपर कहीं ना कहीं आ, आप उसमें इफेक्ट हो जाएगा उस वजह से, और उतने अटेम्प्ट्स नहीं हो पाएंगे जितना अटेम्प्ट आप उस पेपर में कर सकते थे। ठीक है, इस चीज का बिल्कुल भी लोड मत लेना कि पेपर बहुत हाई फाई लेवल का आ जाएगा। अगर आप आरआरबी पीओ मेंस के पेपर को देखोगे और इसके पेपर को देखोगे, दोनों ही पेपर को अगर आप देखोगे तो काफी फर्क होता है। और आरआरबी पेपर का जो 2024 का एग्जाम था हमारा मेंस का, वो पेपर अच्छा खासा आया था, डुएबल फॉर्म में आया था। उसी तरह से हमारा ये वाला जो पेपर होगा ये भी इसी तरह से आएगा। बट मेन कहानी ये है, एग्जामिनर हमेशा इसी चीज से खेलता है, आपके लॉजिकल माइंड से खेलता है, और आप इस चीज को डिनाई नहीं कर सकते। जिस भी समय आप रीजनिंग कर रहे हो या फिर डीआई कर रहे हो या फिर पजल कर रहे हो या फिर आप अर्थमेटिक के क्वेश्चन कर रहे हो या क्वांट पूरा कर रहे हो, इस चीज से आप बिल्कुल डिनाई नहीं कर सकते कि हमारे को लॉजिकल माइंडसेट के साथ में वहां पे नहीं चलना है। आपको हंड्रेड परसेंट लॉजिकल माइंडसेट के साथ में चलना है। आपके अंदर ये सारी एबिलिटी और ये स्किल होना चाहिए कि अगर कोई भी चीज बीच में स्टक हो जा रही है या आपने किसी क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया और आपको लग रहा है आफ्टर वन मिनट और two minute spending the time with this question कि नहीं यार अब ये मेरे से कंप्लीट नहीं हो पाएगा, अब मुझे इसे छोड़ना ही पड़ेगा, इस मोमेंट के लिए मुझे छोड़ना पड़ेगा, अदरवाइज मैं अपना आगे का पूरा स्पॉइल कर लूंगा पेपर। उस समय आपको पैनिक नहीं होना है, उस समय जस्ट उस चीज को स्किप करके अगले क्वेश्चन पे मूव ऑन करना है। और यही होता है हमारा एक सटीक टाइम मैनेजमेंट और यही होता है हमारा एक सटीक प्रेजेंस ऑफ माइंड। अगर आप अपने प्रेजेंस ऑफ माइंड के साथ नहीं खेलोगे, अगर आपने गेम नहीं समझाना।
तो गेम आपको फेल कर देगा। तो आपको गेम समझना पड़ेगा कि गेम क्या है। गेम आपकी नॉलेज का है, मैं मानता हूं बिल्कुल है, लेकिन कहीं ना कहीं गेम आपकी स्किल का, आपकी लॉजिकल एबिलिटी का, आपके माइंडसेट का, आपके प्रेजेंस ऑफ माइंड का, इन सब का भी गेम है। तो आपको कहीं ना कहीं अपने माइंड को काम रखना है। तो आज से जब तक हमारा एग्जाम नहीं हो जाता है, यानी कि पूरे अगर हमारे पास 20-30 घंटे जितने भी घंटे बचे हुए होंगे इस वीडियो को देखने के बाद, तो उस समय तक आपको बिल्कुल निश्चिंत रहना है। आपने बहुत अच्छे से प्रिपरेशन किया, आपने बहुत मेहनत की है इस, इस पर्टिकुलर 2 घंटे के एग्जाम के लिए, और ये आपका करियर सेट एग्जाम हो सकता है। यही आपका दिन है, इसी दिन की आपने इंतजार किया है, काफी दिनों से आपने तपस्या की है। तो इस दिन को उस पर्टिकुलर चीज की वजह से, उस मूव ऑन स्किल की वजह से, या फिर उस लॉजिकल एबिलिटी की वजह से खराब मत होने देना। आप लोग ने बहुत मेहनत की है, ठीक है। तो अगर ऐसी कोई चीज आती है तो आपको उसे, उसे उस समय पे छोड़ना ही पड़ेगा, और वही एक होशियारी का और समझदारी का स्टेप होता है। आप आगे के एक दो क्वेश्चन कीजिए, जैसे ही आप एक दो क्वेश्चन करेंगे तो आपका माइंड थोड़ा सा कूल डाउन होगा, और जैसे ही कूल डाउन होगा आप उस क्वेश्चन को उठाइए और फिर करिए। कोशिश ये कीजिएगा कि अपने आप को थोड़ा सा Hydrated भी रखें। एग्जाम में अगर पॉसिबल हो तो वाटर बोतल अपनी लेके जाना। कभी भी अगर आपको ऐसा लगता है कि बहुत ज्यादा पैनिकनेस हो रही है या बिल्कुल नर्वसनेस ही हो रही है, पानी पियो आराम से, थोड़ा सा देर वेट करो, चीजें ठीक हो जाती हैं। वेट करने का मतलब अपना क्वेश्चन आराम आराम से करते जाओ, पानी पीते जाओ, आराम से उस चीज को अटेम्प्ट करते जाओ। मेरा सजेशन सबसे पहले यही रहेगा कि आपको अपने माइंड को काम रखना है, क्योंकि माइंड का कल है काम, बिल्कुल कल इसकी बहुत ज्यादा जरूरत पड़ेगी तुमको। तो इस चीज को बिल्कुल सतर्क रखना, सटीक रखना कि सही समय पे एक सही क्वेश्चन और सही समय पे हमारे सही सोच वहां पे लग सके। और क्वांट और रीजनिंग में एक सजेशन मैं और देना चाहूंगा, आपका कोई भी फेवरेट टॉपिक है या फिर कोई भी ऐसी चीज है जिसको आपको लगता है कि नहीं यार ये तो मैं बनाऊंगा ही बनाऊंगा करके, बिल्कुल बेशक आप वो चीज बनाएंगे क्योंकि आपने मेहनत भी उसी चीज के लिए की है, लेकिन उस चीज को कभी भी अपने ईगो पर हावी मत होने देना कि अगर कोई चीज वैसी जो कि आपकी फेवरेट है और वो अटक जाती है एग्जाम में, तो फिर वही चीज आ जाती है कि आपको उसे return with the fresh eye, यानी उस क्वेश्चन पे आएंगे तो, लेकिन अभी अगर मैं अटक चुका हूं तो मैं अटक जाता हूं, कोई बात नहीं, मैं बिल्कुल नमन करता हूं उस क्वेश्चन को, मैं बिल्कुल इज्जत से उस क्वेश्चन से थोड़ी देर के लिए इजाजत चाहता हूं, थोड़ा क्वेश्चन और करता हूं, फिर आपके पास आता हूं और आपको पूरी तरह से मैं सॉल्व करता हूं। अगर आपका इस तरह से एटीट्यूड रहेगा एग्जाम में तो डेफिनेटली आप उस क्वेश्चन को भी अटेम्प्ट कर पाएंगे और स्मूथली आपका पूरा पेपर हो जाएगा। ठीक है भाई। रही बात जीए की, जीए की अगर आपने प्रिपरेशन की है तो एक अच्छा खासा स्कोर वहां पे करके आइएगा। मैं यहाँ पे बहुत ज्यादा ये नहीं बता सकता कि आप कितना स्कोर कर सकते हो, क्योंकि because हमारे पास में कोई भी पेपर नहीं है। लास्ट ईयर से मैं इसलिए कंपैरिजन नहीं करा सकता क्योंकि इस बार हमारे पास सेक्शनल टाइमिंग है, लेकिन तब भी कोशिश ये कीजिएगा कि आप ओवरऑल करीबन करीबन 130 से 140 के आसपास स्कोर करने की कोशिश वहां पे करें। अर्थमेटिक बनाने की कोशिश करिएगा, मिसलेनियस क्वेश्चन ऑफ रीजनिंग बनाने की कोशिश करिएगा। इजी क्वेश्चन आएंगे, आराम से बनेंगे, डीआई भी इजी मिलेंगी आपको, पजल भी इजी मिलेंगी और आप लोगों के लिए कोई भी चीज टफ नहीं है। टफ जब हो जाती है जब हम किसी भी चीज क्वेश्चन में फंस जाते हैं। जब हम फंस जाते हैं तो आते हुए भी क्वेश्चन हमसे नहीं बनते हैं। तो कोशिश ये करना कि आपको फंसना नहीं है, और कभी फंसना है तो क्या करना है, उसको इमीडिएटली छोड़ना है, आगे के कुछ क्वेश्चन करना है, फिर से उस पर वापस आना है, फ्रेश माइंड से उसको अटेम्प्ट करना है, और यही एक टेक्निक हमारी उधर पे एग्जाम में काम करने वाली है। ठीक है, तो आपको इन सब चीजों का बड़े विशेष तर ध्यान रखिएगा और अपने जो भी आपके जो प्रीलिम्स के admit कार्ड्स थे और जो मेंस का जो आपका admit card है और जो भी आपके उधर पे डॉक्यूमेंट्स रिक्वायरमेंट रहेगी उनकी, तो वो भी आप सबसे पहले अपना पूरा इकट्ठा कर लेना। एग्जाम के पहले वो सारी चीजें आपकी बिल्कुल आपके पास मुहैया होना चाहिए। और मुझे नहीं लगता कि इसके बाद आपका पेपर कुछ भी बेकार जाने वाला है, क्योंकि मेरे हिसाब से आप लोगों ने प्रिपरेशन बहुत अच्छे से की है और डेफिनेटली आप लोग बहुत बढ़िया करके कल आने वाले हो। आओगे ना, कमेंट सेक्शन में बता के जाना मुझे कि हाँ सर हम बहुत अच्छा करके आएंगे। जय श्री राम।